नमस्कार, बहुत स्वागत आपका। देख रहे हैं jyotish disha सत्य की राह। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. आज मुलाकात गाजियाबाद में और तीन चार पाँच जयपुर में रहेंगे। गाजियाबाद में मिलने के लिए कार्यालय के नंबर पर संपर्क कर लें और तुरंत आप अपॉइंटमेंट बुक कर लें। आज बुधवार का दिन है, कामिका एकादशी है। आज स्पेशल प्रयोग कामिका एकादशी से संबंधित राशिगत तरीके से आप सब तक हम पहुंचाने जा रहे हैं। राशि के अनुसार आपको बताएंगे कि आज क्या उपाय करके आप अपने जीवन में शुभता का आगाज कर सकते हैं, आरंभ कर सकते हैं। प्रिय मित्रों, आपको ये भी बता दें हम कि आगामी 26 सितंबर से श्राद्ध पक्ष नवमी तिथि से अमावस तक गया जी में रहते हुए आप सबके लिए पितृपक्ष का विशेष अनुष्ठान आयोजित कर रहे हैं। इस अनुष्ठान में आप अपने पितरों की शांति के लिए संपूर्ण तर्पण विधि और श्रीमद् भागवत का पाठ श्रवण करने का भी आनंद लेंगे। बुकिंग लगातार चल रही है। पितरों की मुक्ति के लिए बिल्कुल विलंब ना करिए, तत्काल इसके लिए व्यवस्था अवश्य करिए और बुकिंग करा लीजिए। आइए शुरुआत करते हैं आज के jyotish disha का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha, सत्य की राह।
सर्वप्रथम जानते हैं आज का पंचांग। श्रावण माह कृष्ण पक्ष एकादशी तिथि है आज। चंद्रमा वृषभ राशि में। नक्षत्र आज का रहेगा रोहिणी, सुबह दस बजकर के बारह मिनट तक। इसके बाद मृगशीर्ष। योग रहेगा आज का ध्रुव, तदनुसार दिनांक 31 जुलाई दिन बुधवार। बुधवार को राहु काल का समय दोपहर बारह से एक तीस और गुलिक काल का समय सुबह साढ़े दस से बारह बजे तक। राहु काल नए और शुभ कामों के लिए शास्त्रोक्त वर्जित है। इसमें आप कोई भी नया और शुभ काम न करें तो बेहतर है। गुलिक काल में आप कोई भी नया और शुभ काम का आरंभ कर सकते हैं। हर कार्य आपके बनते चले जाते हैं। मेष से लेकर मीन तक। अब आइए आज की भविष्यवाणी बताते हैं।
मेष राशि, बड़े अवसर की प्राप्ति होगी, कुछ नया और बड़ा होगा। पढ़ाई आपकी पूरी होगी, शिक्षा में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। व्यापार में उतार चढ़ाव आ सकता है, थोड़ा संभल कर चलने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज सोच समझ करके निर्णय लेना होगा, जल्दीबाजी में कुछ गलत फैसले हो सकते हैं। सरकारी क्षेत्र एक बेहतर परिणाम दे रहा, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता हर कदम पर बनी हुई दिखाई देगी। दाम्पत्य जीवन के लिए आज द्वितीयस्थ चंद्रमा का प्रभाव थोड़ा सा उतार चढ़ाव दे सकता है। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? दाहिनी हथेली पर गुलाब जल लेकर अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृषभ राशि, चंद्रमा आपकी ही राशि में विद्यमान है। चंद्रमा का प्रभाव आपके साथ कनेक्टेड रहेगा। सकारात्मक स्थितियां आपके साथ जुड़ी रहेंगी। आज शिक्षा में पूर्णता रहेगी, व्यापार नुकसान देगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ इधर-उधर की चीजों से उलझा सकता है। एक बदलाव की बयार आज आपके मस्तिष्क में बनेगी। सरकारी क्षेत्र संभल कर चलाने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन हर तरह से आपके लिए एक नई शुरुआत दे रहा है। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत और जुकाम खांसी की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना है आज वृषभ वालों को? प्रयोग के तौर पर अपने मस्तक पर लाल चंदन से तिलक करिए। शुभ रंग आपके लिए आज लाल, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। मिथुन राशि, परिस्थितियां आपके लिए अनुकूल हो चुकी हैं। द्वादश स्थान का चंद्रमा है, मित्रों का साथ मिलेगा, रुकावटों से बाहर निकलेंगे, चीजें आपके हिसाब से रहेंगी, हर मुश्किल से बाहर आएंगे। पढ़ाई में एक अलग तरह की ऊंचाई छूने जा रहे हैं। व्यापार में रिस्क लेना आपके लिए थोड़ा सा नुकसान दे सकता है। प्राइवेट सेक्टर हर तरह से आपके लिए शुभता का पर्याय बनेगा। सरकारी क्षेत्र को साधने में कामयाब होंगे। दाम्पत्य जीवन में आज कुछ इधर-उधर की बातें आपको परेशान करेंगी। स्वास्थ्य बेहतर है, आपके लिए कुछ अनुकूल स्थितियां आ सकती हैं। क्या उपाय करना है? उल्टी हथेली पर गुलाब जल लेकर के अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिए।
शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। कर्क राशि, चंद्रमा यहाँ पर एकादश भाव में रहेंगे आज रात तक। अपनी राशि के स्वामी होकर के लाभ स्थान पर उठ चुके हैं। आज तमाम क्षेत्रों में आपको फायदा दिखेगा। पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं है। उत्तम परिणाम की प्राप्ति होगी। व्यापार की स्थिति को थोड़ा संभालने का प्रयास करना होगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अचानक से कुछ नुकसान दे सकता है। सरकारी क्षेत्र में आप टॉप लेवल पर जाने की क्षमता रखते हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, सपोर्ट मिलेगा। आज बच्चों को लेकर के कुछ आज बेहतर परिणाम प्राप्त होंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कमर दर्द, खांसी और आंख की समस्या हो सकती है। कर्क वालों को आज प्रयोग के तौर पर शिव का ध्यान करके ओम नमः शिवाय का ग्यारह बार जाप करना है। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत चौवन। सिंह राशि, दसम स्थान का चंद्रमा है। पढ़ाई की स्थिति आज दिव्य रहेगी, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं। व्यापार बेहतर करेंगे, बिजनेस में हर कदम पर आपको लाभ मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को आज आप अच्छा परिणाम दे सकते हैं। सरकारी क्षेत्र में कुछ उतार चढ़ाव था, लेकिन दोपहर के बाद वो सेटल्ड हो जाएगा। आज कुछ बड़ी जिम्मेदारी मिलने की संभावना है। टेंथ हाउस में सरकार के क्षेत्र राज्य पक्ष भाव में आज उच्च का चंद्रमा है। दाम्पत्य जीवन कुछ इधर उधर की चीजें आपको परेशान करेंगी। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन हर प्रकार से आपके लिए अनुकूल और शुभ रहेगा। क्या उपाय करना है? उल्टी हथेली पर गुलाब जल लेकर अपने ऊपर छिड़काव करिए। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत बावन। कन्या राशि, यहां चंद्रमा आ गए अब नाइन्थ हाउस में। शिक्षा में आज अद्भुत ऊंचाई छूने जा रहे हैं। पढ़ाई कुछ अलग जोन में आपके जा रही है। व्यापार को लेकर के थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं आप। बिजनेस में कुछ नुकसान हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बेहतर परिणाम देगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति कन्या राशि आज रिस्क लेना आपके लिए भारी पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन अनुकूल रहेगा। कुछ पुराने विषयों पर आज अंतिम निर्णय आ जाएगा। स्वास्थ्य, माइग्रेन और लीवर की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना है?
हल्दी का तिलक लगा लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। तुला राशि, चंद्रमा यहाँ पर अष्टम भाव में आए, उतार चढ़ाव बढ़ेगा। पढ़ाई तो कम हो पाएगी अष्टम के चंद्रमा के चलते, लेकिन व्यापार बहुत अच्छा कर लेंगे आप। बिजनेस में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं रहेगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा और अनुकूल स्थिति देगा। सरकारी क्षेत्र को साधने में आप कामयाब होंगे। दाम्पत्य जीवन आपके लिए पति पत्नी के बीच बहुत नज़दीकी ले आएगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज स्थितियां हर तरह से आपके लिए अनुकूल और बेहतर रहेगी। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज तुला राशि वालों को पीपल के नीचे की मिट्टी से टीका लगाना है। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत बावन। वृश्चिक राशि, सातवें में उच्च के चंद्रमा का प्रभाव आज बहुत अनुकूल रहेगा। शिक्षा में हर प्रकार से शुभता है। व्यापार कई तरह से आपको नुकसान दे सकता है। बिजनेस की स्थिति को सावधानी पूर्वक संभालने का प्रयास करें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा और नया करने जा रहा है। सरकारी क्षेत्र को साधने में आपको कामयाबी मिल जाएगी। दाम्पत्य जीवन हर प्रकार की शुभता देगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन खांसी जुकाम की शिकायत और पेट की समस्या दे सकता है। क्या उपाय करना है? अपने कंठ पर गुलाब जल लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज सफेद, भाग्य प्रतिशत बासठ। धनु राशि, चंद्रमा की स्थिति छठे में है। पढ़ाई हर तरह से आपके लिए आज बेहतर परिणाम देगा। शिक्षा में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। लाभ के अवसर बनेंगे। व्यापार आपके लिए अनुकूल रहेगा। बिजनेस में उतार चढ़ाव से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए नई शुरुआत की आज गुंजाइश बनती है। सरकारी क्षेत्र में आपके मेहनत को रिकॉग्निशन मिलेगा और कुछ लाभ के अवसर भी आपको प्राप्त होंगे। दाम्पत्य जीवन बेहतर परिणाम दे रहा है। एक दूसरे के प्रति समर्पण का भाव रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन पेट की समस्या और आंखों की समस्या दे सकता है। क्या उपाय करना है? उल्टी हथेली पर आज धनु राशि वालों को कच्चा दूध लेकर शिवलिंग पे अर्पित करना है। शुभ रंग आपके लिए आज ब्राउन, भाग्य प्रतिशत पचपन। मकर राशि की, यहां चंद्रमा आते हैं पंचम स्थान पर। पढ़ाई के लिए बहुत अनुकूल स्थिति होती है। कुछ नई शुरुआत दे सकते हैं, कुछ बेहतर परिणाम दे सकते हैं। पढ़ाई अच्छी चलेगी। व्यापार के लिए थोड़ा सा उतार चढ़ाव है, संभल कर चलने की आवश्यकता है।
प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा और नया कर रहा है। सरकारी क्षेत्र वालों को थोड़ा सा संभल कर चलने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत कुछ समझा देगा आज। संतान को लेकर के अच्छे फैसले होंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कमर दर्द, जुकाम खांसी की शिकायत दे रहा है। मकर राशि वालों को आज उपाय के तौर पर ओम दुम दुर्गायै नमः का ग्यारह बार जाप करना है। शुभ रंग आपके लिए आज ब्राउन, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। कुंभ राशि, यहां आए हम अब चंद्रमा के साथ चतुर्थ भाव में। पढ़ाई बहुत अच्छी है, शिक्षा में लाभ के अवसर हैं। व्यापार की स्थिति को उतार चढ़ाव के साथ देखने का मिलेगा मौका। प्राइवेट सेक्टर थोड़ा सा नुकसान दे रहा है। सरकारी क्षेत्र हर प्रकार की शुभता है। दाम्पत्य जीवन बेहतर रहेगा, सपोर्ट मिलेगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो स्थितियां आज पक्ष में है। स्वास्थ्य हर प्रकार से शुभ है। कुंभ राशि वाले को उपाय के तौर पर दाहिनी हथेली पर कच्चा दूध लेकर के शिवलिंग पे अर्पित करना है। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत पचपन। अंतिम राशि मीन, यहां चंद्रमा रहेंगे आज आपके लिए तृतीय भाव में। पूर्ण करेंगे शिक्षा को, लेकिन मेहनत बहुत बढ़ा देंगे। व्यापार की स्थिति हर तरह से आपके लिए पक्ष में है। प्राइवेट सेक्टर को थोड़ा सा संभालने का प्रयास करना होगा। सरकारी क्षेत्र थोड़ा उलझन पैदा करेगा। दाम्पत्य जीवन जिस प्रकार से आप लेकर के चल रहे हैं उसके हिसाब से सब कुछ बहुत बेहतर स्थिति में लेके जाता है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन खांसी जुकाम की शिकायत और पेट की समस्या देता है। क्या उपाय करना है? अपने मस्तक पर गुलाब जल से तिलक कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत चौवन। आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का दिव्य विषय। आज जो हम विषय लेकर के आए हैं वो रहेगा तलाक योग। जाने आज कुंडली से किसका डाइवोर्स होता है, सेपरेशन होता है और क्यों होता है। प्रिय मित्रों, पृथकता, पृथक माने होता अलग, पृथकता जनक प्लैनेट सिर्फ तीन, मंगल, राहु, सूर्य। इन तीन ग्रहों का संबंध सप्तम सप्तमेश अथवा सप्तमेश के नक्षत्र से भी अगर हो जाता है तो आपको ये सेपरेट कर देता है। आपके लाख प्रयासों के बाद भी सेपरेशन रुकता नहीं है। बहुत बड़ा दोष है ये। इस दोष के चलते हर प्रकार की परिस्थिति उतार चढ़ाव से युक्त हो जाती है। व्यक्ति अपने जीवन में बहुत अलग थलग पड़ जाता है, बहुत परेशान हो जाता है, नुकसान उठाता है, मानसिक और आर्थिक रूप से परेशान होता है। अब इसमें अगर 6 और 10 का संबंध हो जाए तो व्यक्ति डाइवोर्स में जेल चला जाता है, चाहे स्त्री हो या पुरुष हो, दोनों की कुंडली में ये योग लागू होता है। 6 और 10 का संबंध सप्तम सप्तमेश के नक्षत्र और सूर्य मंगल राहु से हो जाए तो व्यक्ति जेल जाता है और पत्नी के कारण जाता है या पति के कारण जाता है। कुंडली देखकर सही समय पर ग्रह शांति इस प्रकार के दोषों से आपकी रक्षा कर सकता है। आगे बढ़ते हैं, जानते हैं आज की सक्सेस की। छोटी उंगली पर शहद लगाकर कंठ को छू दीजिएगा। आज का अब भाग्याक्षर मेष, पा अक्षर वृषभ, गा मिथुन, चा कर्क, वा सिंह, था कन्या, जा तुला, खा वृश्चिक, ला धनु, या मकर, वा कुंभ, ठा मीन, छोटा अ। आगे बढ़ेंगे और अब जान लेते हैं आज का आयुष्मान भव। आज पैदा हुए लोगों के लिए जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाओं के साथ दो पीपल का पौधा लगा देना है अपने हाथ से। किसी एक जरूरतमंद को अपने द्वारा भोजन कराइए।
और किसी सफाई कर्मचारी को पाँव में पहनने के लिए कुछ दे दीजिए। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, दो लोगों को खाना खिलाएं, एक पीपल का पौधा लगाएं और किसी ज़रूरतमंद को कुछ वस्त्र आदि। आज के लिए इतना ही, अनुमति दीजिएगा, कल फिर मिलते हैं। और अभी आप दो तक हमसे गाजियाबाद मिल सकते हैं, तीन चार पाँच को हम रहेंगे जयपुर। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।